आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न पूछा, दो वस्तुएँ छब्बीस सौ रुपये प्रति की दर से खरीदी जाती है, इनमें से एक को चार प्रतिशत हानि पर बेच दिया जाता है, जबकि दोनों वस्तु का औसत विक्रय मूल्य छब्बीस सौ बावन रुपये। तो बताइए कि दूसरी वस्तु कितने हानि प्रतिशत या लाभ प्रतिशत पर बेचा गया, ठीक है। तो आ, पहली वस्तु का विक्रय मूल्य हम निकालते हैं, तो पहली वस्तु का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, पहली वस्तु का विक्रय मूल्य हो जाएगा छब्बीस सौ जो रुपए की जो क्रय मूल्य था उस पर चार प्रतिशत हानि पे बेच दिया जाता है, तो छब्बीस सौ हानि हो रही तो माइनस चार प्रतिशत, तो चार बट्टा सौ गुणा छब्बीस सौ, ठीक है। तो इतने पे उससे बेच दिया जाता है, तो ये हो जाएगा मेरे पास छब्बीस सौ माइनस एक सौ चार रुपये, तो आ जाएगा चौबीस सौ छियानवे रुपये, ठीक है। तो मेरा पहली वस्तु का विक्रय मूल्य आ गया चौबीस सौ छियानवे रुपये, और हमें क्या दे रखा है, मैंने माना कि माना दूसरी वस्तु का विक्रय मूल्य x है, ठीक है, मैंने मान लिया दूसरी वस्तु का विक्रय मूल्य x है, ठीक है। और औसत विक्रय मूल्य कितना दे रखा है, छब्बीस सौ बावन, तो औसत विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, दोनों का विक्रय मूल्य को जोड़ के बट्टा दो कर दूंगा, तो पहले का विक्रय मूल्य चौबीस सौ छियानवे था, दूसरे का विक्रय मूल्य मैंने x माना बट्टा दो, ठीक है। और ये कितने के बराबर दे रखा है मेरे को, छब्बीस सौ बावन के बराबर दे रखा है, ठीक है, प्रश्न में। तो इसको हल करने पे मेरे पास x का मान आ जाएगा, इधर से मेरे पास x का मान आ जाएगा अट्ठाईस सौ आठ रुपये। तो यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीस सौ रुपये तो क्रय मूल्य था और विक्रय मूल्य कितना दूसरी वस्तु का अट्ठाईस सौ आठ, तो यानी ज़्यादा है, तो यानी एक तरह से लाभ हो रहा है हमारे पास। तो लाभ क्या हो जाएगा हमारे पास, लाभ हो जाएगा विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, ठीक है। तो विक्रय मूल्य कितना है इसका, दूसरी वस्तु का, दूसरी वस्तु का लाभ, विक्रय मूल्य कितना था अट्ठाईस सौ आठ और क्रय मूल्य कितना था छब्बीस सौ, तो लाभ कितने का हो रहा है दो सौ आठ रुपये का, ठीक है। तो लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा, लाभ प्रतिशत हो जाएगा मेरा लाभ बट्टा क्रय मूल्य गुणा सौ, तो लाभ कितने का हो रहा है दो सौ आठ का, क्रय मूल्य कितना है छब्बीस सौ गुणा सौ, तो इधर से मेरे पास आ जाएगा आठ प्रतिशत। तो मेरे पास दूसरी वस्तु का लाभ आ गया आठ प्रतिशत, तो आठ प्रतिशत लाभ हो रहा है दूसरी वस्तु को बेचने पर। तो मैं विकल्प देखूँ तो मेरा विकल्प सी सही है, आठ प्रतिशत लाभ। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, IIT, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।